Hi friends, Sangeeta Vishwaroop channel पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो हम रोज ही रूटीन में यूज करते हैं, वो है रायल garam masala. यह रायल garam masala बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगा और इसे हम एकदम ऑथेंटिक तरीके से बना रहे हैं। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं रायल garam masala बनाने के Ingredients. और फ्रेंड्स, Ingredients देखने से पहले अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप मुझे मेरे चैनल sangeetavishwaroop पर जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकॉन भी प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरी रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। फ्रेंड्स, रायल garam masala बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप सूखा धनिया और हमें लेना है दस से बारह तेज पत्ता और साथ में आठ से दस हमें सूखी लाल मिर्च लेनी है। फ्रेंड्स, ये लिया है मैंने एक कप पत्थर फूल या इसे दगड़ फूल भी कहते हैं, बहुत ही हल्का होता है ये वेट में। गरम मसाला का सामान जहाँ पर मिलता है वहाँ पर आपको आसानी से ये मिल जाएगा। और इसके बाद मैंने लिया है एक चम्मच शाह जीरा। ये शाह जीरा आप नॉर्मल जीरे से थोड़ा बारीक होता है और गरम मसाले के लिए खास यूज किया जाता है, ये भी आपको आसानी से मिल जाएगा। एक चम्मच मैंने शाह जीरा लिया है और साथ में लिया है एक चम्मच लौंग। इसके बाद हमें लेना है एक चम्मच काली मिर्च और इसके बाद मैंने लिया है एक चम्मच नाग केशर। ये इस तरह से थोड़ा सा गोल गोल होता है नीचे से और उसमें लौंग की तरह डंडी भी होती है बारीक सी। ये भी आपको गरम मसाले की दुकान दुकान पर आसानी से मिल जाएगा। गरम मसाले में ये खास यूज किया जाता है। नाग केशर एक चम्मच मैंने लिया है। अब मैंने यहाँ पर लिए आठ दस बड़ी इलायची, आसानी से मिल जाती है, फिर भी नहीं मिले तो आप फिर छोटी इलायची भी यूज कर सकते हैं, पर गरम मसाले में इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। और इसके बाद मैंने लिया है ये जावित्री, चार पांच मैंने जावित्री के फूल लिए हैं। ये जायफल का ही फूल होता है ये, और ये भी आसानी से मसाले की दुकान पर मिल जाता है। फिर भी नहीं मिले तो आप जायफल कूट कर भी ले सकते हैं, एक जायफल आप इसकी जगह ले सकते हैं। और ये मैंने लिए है तीन चार दालचीनी के टुकड़े और साथ में हमें लेना है एक चम्मच मेथी दाना और बहुत थोड़ा सा तेल हमें मसाला भूनने के लिए लेना है, जो हम ऑथेंटिक वे में बिल्कुल बना रहे हैं इसलिए हमें चाहिए। फ्रेंड्स, हम फ्लेवरफुल रायल garam masala बना रहे हैं, इसके लिए हमें बहुत थोड़ा थोड़ा सा तेल डालकर सारे मसालों को भूनना है जब तक कि इसकी खुशबू ना आने लगे मसालों की। बिल्कुल जरा से तेल में मैंने सिर्फ कढ़ाई को इस तरह से ग्रीस कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे तेज पत्ता सबसे पहले और इसको हम भून लेते हैं। फ्रेंड्स, मीडियम फ्लेम पर इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग गई है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ।
अब हम इस पैन में डालेंगे आठ से दस लाल मिर्च। फ्रेंड्स, मिर्ची में मैंने तेल नहीं डाला है, वही ग्रीस वाली ही कढ़ाई है, ग्रीस की हुई। और दो मिनट के लिए मैंने इसको भी भून लिया है, इसका मॉइस्चर निकल जाए तब तक। और अब मैं इसको भी निकाल लेती हूँ। और अब हम थोड़ा सा फिर से तेल डाल लेते हैं कढ़ाई में, हल्का सा इसे ग्रीस कर लेंगे। और इसमें अब मैं डालूंगी, ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट रायल गरम मसाले का ingredients है, पत्थर फूल या दगड़ फूल। इसे भी हम थोड़ा सा इसमें भूनेंगे तेल डालकर दो मिनट के लिए। इसको भी मैंने मीडियम फ्लेम पर भून लिया है। अब हम इसे पत्थर फूल फूल या दगड़ फूल इसे कहते हैं, इसको भी मैं निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स, अब हम थोड़ा सा तेल आधा चम्मच फिर से ले लेते हैं कढ़ाई में और इसमें हम डालेंगे ये बड़ी इलायची और थोड़ा सौते करते हैं। थर्टी सेकंड सौते कर लिया है, इसको अच्छी तरह से भून लिया है तेल में। और साथ में हम डाल देते हैं दालचीनी के टुकड़े, तीन चार टुकड़े लिए हैं मैंने छोटे दालचीनी के। इसको भी थोड़ा सा इसमें हम भूनेंगे। दालचीनी की और बड़ी इलायची की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डाल रहे हैं काली मिर्च एक चम्मच, साथ में हम डालेंगे लौंग एक चम्मच और ये है नाग केशर। ये भी नीचे से गोल होता है और इसमें लौंग की तरह एक डंडी होती है। ये भी एक मसाले का इम्पोर्टेंट पार्ट है। आसानी से आपको सारे मसाले दुकानदार के पास मिल जाएंगे जहाँ पर मसाले का सामान मिलता है। बहुत ही अच्छी मसालों की खुशबू आ रही है। सबको हम सौते कर लेते हैं और साथ में डाल रहे हैं मेथी दाना एक चम्मच। हम इस तरह से थोड़ा सा तेल डाल के जब मसाला भूनते हैं तो पूरे घर में मसाले की बहुत ही अच्छी खुशबू भर जाती है, बहुत ही फ्लेवरफुल मसाला बनता है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये जायपत्री, जावित्री जिसे बोलते हैं, जायफल का ही एक फूल होता है ये, या आप जायफल कूट कर भी इसमें डाल सकते हैं। जावित्री को भी थोड़ा सा मसालों के साथ रोस्ट कर लिया है। और अब मैं डालूंगी ये शाहजीरा, ये जो कि खास मसाले में डाला जाता है। वैसे जीरे हम रेगुलर यूज करते ही हैं, पर गरम मसाले में इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। फ्रेंड्स, वो इस तरह से मैंने अब गैस को एकदम धीमा कर दिया है ये सारे ingredients के लिए। और जो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। जब घर में मसाला बन रहा है तो अपने घर में तो क्या पड़ोसियों तक सबको खुशबू ना आए तो वो फिर क्या garam masala हुआ। बहुत ही अच्छी खुशबू इसकी घर भर में फैल गई है। और अब मैं इसको भी निकाल लेती हूँ। मैंने धीमी आंच पर बहुत अच्छी तरह से सारे ingredients भून लिए हैं।
सारे मसाले साथ में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, अब ये मेन इंग्रेडिएंट सूखा धनिया ये इसमें डालते हैं। इसको भी हम रोस्ट कर लेंगे अच्छी खुशबू आने तक। धनिया की भी बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग गई है। धीमी आंच पर मैंने इसको भून लिया है। अब इसको भी मैं निकाल लेती हूँ। ये धनिया भी हम इसमें मिक्स कर देते हैं। फ्रेंड्स, अब ये रॉयल गरम मसाले का एक रॉयल इंग्रेडिएंट्स ये है गुलाब की पत्तियां, जिसको मैंने तीन मिनट के लिए माइक्रो कर लिया है। आप इसे कढ़ाई में भी कर सकते हैं, सुखा सकते हैं। और इसको हम डालेंगे, बिल्कुल ऑप्शनल है। अब ये पत्तियां भी मैं थोड़ी सी इसमें डालूंगी, बिल्कुल ऑप्शनल है ये। फ्रेंड्स, मसाला बहुत गर्म है, अभी थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर हम इसको पीसेंगे। एकदम पूरी तरह से कम्प्लीटली ठंडा नहीं करना है। फ्रेंड्स, अब ये मसाला थोड़ा ठंडा हो गया है, थोड़ा गुनगुना कर, करना है इसे, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, नहीं तो फिर पीसने में दिक्कत आती है। अब हम इसे मिक्सर जार में ले लेंगे और इसको बारीक पीसना है। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने पाव भाजी मसाला, बिरयानी मसाला या पुलाव मसाला, सांभर मसाला और चाट मसाला की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की है। sangeetavishwaroop चैनल पर जरूर देखिए, पसंद आए रेसिपी तो लाइक जरूर कीजिए। अब हम मसाला एकदम बारीक पीस लेंगे। मसाले को इस तरह नीचे दबाते जाएंगे और ऊपर नीचे करते जाएंगे और फिर बारीक पीसते जाएंगे बार बार। फ्रेंड्स, ये मसाला एकदम बारीक पीस गया है। अब मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। फ्रेंड्स, ये हमारा रॉयल garam masala तैयार है। इसको हम एयर टाइट कंटेनर में भरकर साल भर तक रख सकते हैं। फिर भी यदि हम थोड़ा थोड़ा ताज़ा दो दो तीन तीन महीने के लिए बनाकर यूज़ करें तो इसकी फ्रेग्रेंस बनी रहती है।